Capital smart city overseas prime one sector D में इस वक्त डेवलपमेंट की सूरत हाल क्या है as the first week of February 2024। इसके साथ साथ Sector D के सराउंडिंग के ब्लॉक्स का जिक्र करें, मैं इस वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा कि उसकी चारों साइड्स पे किस साइज़ के प्लॉट्स हैं या क्या अमेनिटीज़ अवेलेबल हैं, वो भी इस वीडियो में डिटेल्स एक्सप्लेन कर दूंगा। नॉर्थ साइड पे कौन सी है, ईस्ट साइड पे क्या साइड डेवलपमेंट हो रही है, वेस्ट साइड पे क्या डेवलपमेंट हो रही है और साउथ साइड पे क्या डेवलपमेंट हो रही है, वो भी इस वीडियो में डिटेल्स एक्सप्लेन कर दूंगा। Overseas Prime में Sector D को लॉन्च किया गया था बैक इन 2020 और इस ब्लॉक को विद पोजेशन लॉन्च किया गया था, यानी कि यहाँ पे सोसाइटी की तरफ से ऑफर थी कि आप 40% डाउन पेमेंट दें और प्लॉट को ऊपर पोजेशन अप्लाई कर लें। अभी भी इस ब्लॉक के अंदर सोसाइटी की तरफ से जो रिसेंटली प्लॉट्स लॉन्च किए गए हैं, जो रिजर्व प्लॉट थे सोसाइटी के पास, उनमें भी आप प्लॉट यहाँ पे प्रोक्योर प्रोक्योर करके ख़रीद के यहाँ पे उस पर कंस्ट्रक्शन का आगाज़ कर सकते हैं। जिन मेंबर्स के प्रीवियस प्लॉट है यहाँ पे, तो उनके लिए डेवलपमेंट की अपडेट है कि इस वक्त फरवरी यानी कि फरवरी 2024 के दूसरे महीने में यहाँ पे क्या डेवलपमेंट की सूरत हाल है, और जो मेम्बरान के पास प्लॉट नहीं है और वो ख़रीदना चाहते हैं तो उनके लिए डेफिनेटली बहुत अच्छी वीडियो होगी ताकि उनको पूरे ब्लॉक की हर तरह से इंफॉर्मेशन मिल सके। इससे पहले इसी सीरीज़ में मैंने Overseas East Sector A से लेकर Sector C तक तमाम वीडियोस, उनके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे और Overseas Prime के भी Sector A B C के जो लिंक्स हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे कि वहाँ पर डेवलपमेंट की सूरत हाल इस वक्त क्या है। Overseas Prime Sector D की अगर बात करें तो Sector D के अंदर जो प्लॉट साइजेस हैं वो सात मरला के प्लॉट्स हैं और सात मरला का साइज़ यहाँ पे एक सौ पचहत्तर गज़ बनता है। यहाँ पे तीस बाई तिरपन का प्लॉट साइज़ है सात मरला का, और तमाम के तमाम प्लॉट जो हैं वो मुकम्मल रेडी और मुकम्मल पोजेशनेबल हैं। इस वक्त आप स्ट्रीट फाइव की फुटेज देख रहे हैं और स्ट्रीट फाइव के ऊपर जो प्लॉट ऑलरेडी लोकेटेड है वो प्लॉट नंबर वन से लेकर प्लॉट नंबर ट्वेंटी एट ट्वेंटी फाइव तक बनते हैं। ये सारे के सारे प्लॉट प्लॉट स्ट्रीट फोर पे देख लें तो सेम वही प्लॉट नंबर वन से प्लॉट नंबर ट्वेंटी फाइव, फिर आगे स्ट्रीट थ्री आती है प्लॉट नंबर वन से प्लॉट नंबर ट्वेंटी फाइव, सारे के सारे प्लॉट डेवलप्ड और पोजेशनेबल हैं। जो लास्ट स्ट्रीट आती है स्ट्रीट नंबर टू, इस पर प्लॉट कम है, इस पर प्लॉट नंबर वन से लेकर प्लॉट नंबर ट्वेंटी फोर्टीन तक आते हैं। और इसके बाद स्ट्रीट वन और टू के अलावा अगर लेफ्ट साइड पे देखें तो उसी स्ट्रीट की पार्टीशनल पार्ट है, यानी हाफ पार्ट ऐसा है जो लेफ्ट साइड पे है, बीच में दोनों को डिवाइड करने के लिए लेन वन मौजूद है। और राइट साइड पे अगर chakri road वाली साइड पे देखें तो यहाँ पे सोसाइटी की तरफ से यहाँ पे chakri road को इस एरिया से अभी तो वाइड नहीं किया गया, लेकिन यहाँ पे चूंकि chakri road पे दोनों तरफ में ज़मीन जो है वो Capital Smart City के पास है। राइट now right side पे chakri road के कैंप ऑफिस बना हुआ है और कैंप ऑफिस जो है वहाँ पे इस वक्त सोसाइटी की लेबर और जो बाकी इंजीनियर्स हैं वहाँ जो मशीनरी है वो पार्क होती है वहाँ पे। लेकिन लेटेस्ट स्टेज पे ये chakri road को एक्सपेंड कर दिया जाएगा, इसकी विड्थ तकरीबन दो सौ बीस फुट तक कर दी जाएगी और यहाँ पे मेन रोड के ऊपर अपने स्मार्ट सिटी की तरफ से कमर्शियल प्लॉट्स लॉन्च किए जाएंगे, जो बड़े साइज के कमर्शियल होंगे, दो कनाल या चार कनाल की कटिंग्स में ये प्लॉट ऑफर किए जाएंगे। अगेन दोबारा उसी स्ट्रीट को डिस्कस करते हैं। स्ट्रीट वन पे आ जाएं तो आपके वही प्लॉट नंबर वन से लेकर प्लॉट नंबर फोर्टीन, स्ट्रीट टू पे प्लॉट नंबर वन से लेकर प्लॉट नंबर ट्वेंटी फाइव, स्ट्रीट थ्री पे प्लॉट नंबर वन से लेकर प्लॉट नंबर ट्वेंटी फाइव, स्ट्रीट फोर पे भी प्लॉट नंबर वन से लेके प्लॉट नंबर ट्वेंटी फाइव हैं। और स्ट्रीट बल्कि सारी स्ट्रीट पर देखा जाए तो प्लॉट पच्चीस पच्चीस प्लॉट है एक एक गली पे, और सेंटर में बीच में डिवीजन के लिए एक लेन दी हुई है। राइट साइड पे जो आपको लेन वर्टिकल नज़र आ रही है ये लेन है और बाकी सारे स्ट्रीट्स हैं। तो बारह प्लॉट इस लेन के राइट साइड पे हैं, बारह लेफ्ट साइड पे हैं, फिर आगे जाके सेम हर स्ट्रीट पे इसी तरह से बनते हैं।
चार साइड की अगर बात करें तो इसकी नॉर्थ साइड पे जो बनता है वो Sector C बनता है, जहाँ पे बारह मरला की कटिंग्स हैं ऊपर वाली साइड पे, और वहाँ पे बारह मरला के प्लॉट जो हैं चालीस बाय अड़सठ स्क्वायर यार्ड में बात करें तो तीन सौ गज़ के प्लॉट हैं। राइट साइड पे इसके, इस ब्लॉक के ईस्ट साइड पे या राइट साइड पे आपका कैंप ऑफिस है, जो मैंने भी एक्सप्लेन किया है कि chakri road है और chakri road के राइट साइड पे कैंप ऑफिस है। वेस्ट साइड की बात करें तो वेस्ट साइड पे यहाँ पे लीनियर पार्क से डिवाइडेड है और वहाँ पे दोबारा Sector E की कैटेगरी के प्लॉट्स आते हैं। वहाँ भी सात मरला के प्लॉट्स हैं, तो Sector D और Sector E में सिमिलर कैटेगरी के प्लॉट हैं, दोनों में ऐसा कोई डिफरेंस नहीं है। अगर ब्लॉक की सराउंडिंग की बात करें तो out of three out of four sides तीन साइडों पे सोसाइटी ने ग्रीनरी दी हुई है, यानी कि लीनियर पार्क्स हैं, और एक साइड पे सोसाइटी की तरफ से कमर्शियल बिल्डिंग है। मैंने एक वीडियो बनाई थी Overseas East Sector B की कि out of three side, out of four side, three side पे वहाँ पे आपकी ग्रीनरी या पार्क्स मौजूद हैं। Sector D भी उसी तरह से है और Sector E तो इससे भी बेहतर है। Sector E में चारों साइड पार्क हैं, यानी कि आप किसी भी गली से एंटर हो, किसी भी गली से निकलें तो आपको सामने जाके मेन रोड और पार्क मिलेगा। वो इस तरह से इसको डिज़ाइन किया गया है। Sector D जो है वो चार में से तीन साइड पे पार्क हैं और एक साइड पे आपकी कमर्शियल प्रॉपर्टी है जो फेसिंग chakri road side होगी। उसका बैक साइड वाले रेजिडेंशियल प्लॉट्स के ऊपर कोई ऐसा इंपैक्ट नहीं आएगा, क्योंकि वो फेसिंग जो है वो राइट साइड पे जरार कैंप साइड है और उस साइड पे chakri road पे जो मेन रोड होगा उसके ऊपर कमर्शियल प्लॉट्स को बनाया जाएगा। राइट now जो फुटेज आप देख रहे हैं ये बेसिकली Sector C और Sector D की डिवाइडर रोड है और ये लीनियर पार्क रोड है। इस लीनियर पार्क की जो विड्थ है वो दो सौ बीस फुट है और साइडों पे इसके पचास पचास फीट की मेन रोड है। जो कंबाइन करें तो टोटल जो एक Sector C के Sector D के दरमियान जो डिस्टेंस बनता है वो तीन सौ बीस फुट का डिस्टेंस बनता है इन जनरल। लेकिन अगर देखा जाए अभी डेवलपमेंट वाइज तो Sector D के अंदर कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो नामुकम्मल हो। Sector D के अंदर आपको फर्स्ट ऑफ ऑल ग्राउंड की लेवलिंग और जो कटिंग फिलिंग वाला काम होता है तो पहला काम होता है अर्थवर्क, वो ऑलरेडी मुकम्मल है। सेकंड जो काम होता है वो होता है अंडरग्राउंड सेवरेज और इलेक्ट्रिसिटी का डलना, वो भी ऑलरेडी मुकम्मल है। नंबर थ्री जो काम होता है वो होता है कि स्ट्रीट्स पे स्ट्रीट की एसफाल्ट होना और कार्पेटिंग होना और साथ ही स्ट्रीट के ऊपर जो स्ट्रीट लाइट लगना, ये भी मुकम्मल है। और नंबर फोर जो होता है वो होता है हॉर्टिकल्चर का काम, कि यहाँ पे जो प्लांटेशन करना, ताकि प्लांटेशन के बाद फुटपाथ के बाद जो प्लांटेशन लगती है वो होती है बेसिकली कि जब अभी यहाँ पे दरख्त जो लगाए गए हैं, ये अभी तो आपको छोटे छोटे दरख्त नज़र आ रहे हैं, लेकिन लेटर स्टेज पे जाके आफ्टर सेवन ईयर्स एट ईयर्स ये तनावर दरख्त बन जाएंगे। जब ये बड़े दरख्त बन जाएंगे तो इस ब्लॉक के अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा एक ग्रीनरी का फ्लो नज़र आएगा, क्योंकि चार में से तीन साइड पे ऑलरेडी ग्रीनरी है और चौथी साइड पे ये हो जाएगा। और व्यू वाइज देखा जाए तो Sector D की लोकेशन चूंकि एलिवेटेड है, अच्छी लोकेशन है, एलिवेटेड एलिवेशन के साथ है, ऊंची लोकेशन है, तो आपको बैक साइड से जरार कैंप का व्यू, जो मार्ग जो अडयाला रोड के सामने आपकी रिंग रोड का इंटरचेंज बनता है उस साइड का व्यू, और उसके साथ साथ आपका सामने वाली साइड से खरीमरत रेंज का व्यू और एक साइड से चहान डैम का व्यू बनता है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात इस सेक्टर की ये है कि ये रावलपिंडी रिंग रोड से, इसके गेट से जाएं तो रावलपिंडी रिंग रोड से हार्डली दो किलोमीटर के फासले पे है, जो कि बहुत ही कम डिस्टेंस बनता है एक पब्लिक रोड से, और वो भी रिंग रोड की जो 1986 में परसीव हुई, कंसीव हुई और आज 2024 में बनने जा रही है, बन रही है, तो उसका बेनिफिट इस ब्लॉक को बहुत ज़्यादा पास होगा। इस वक्त अपनी स्क्रीन पे capital smart city का मास्टर प्लान देखते हैं। और मास्टर प्लान में जिस डिस्ट्रिक्ट के हवाले से आज की वीडियो, ये डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे बनता है Overseas Prime. ये गोल्फ कोर्स एडजस्टेंट है और उससे आगे बिल्कुल पैरेलल है एम टू मोटरवे के इंटरचेंज से। ये Overseas Prime की लोकेशन है और ये एम टू मोटरवे की लोकेशन है। सेंटर में सिर्फ गोल्फ कोर्स की प्रीमिसेस आती हैं। इसके साइड देखें तो यहाँ पर रावलपिंडी रिंग रोड आता है। अगर हम प्रिसाइसली सेक्टर की बात करें तो ये Sector D के बारे में आज की वीडियो जो मैं अभी आपको एक्सप्लेन करता हूँ डिटेल से। सबसे पहले जिस Sector D के अंदर मैंने बात की थी शुरू में कि Sector D के अंदर साइज़ ऑफ प्लॉट कौन से हैं, तो सबसे पहले साइज़ ऑफ प्लॉट्स में यहाँ पे तीस बाय तिरपन या एक सौ पचहत्तर गज़ या मरलों में सात मरला का प्लॉट बनता है। ये होगी इसकी कि सबसे पहले किस कैटेगरी के प्लॉट हैं, ये सारे एक ही कैटेगरी के प्लॉट हैं। कुछ कॉर्नर विद एक्स्ट्रा लैंड हैं लेकिन मोस्टली जो हैं वो सात मरला के प्लॉट्स ही हैं। अगर हम देखें थ्री सिक्सटी डिग्री में ऊपर वाली साइड पे इसके लीनियर पार्क है, इस साइड पे इसका लीनियर पार्क है और नीचे वाले साइड पे वैसे ग्रीनरी के लिए रिजर्व है काफ़ी, और यहाँ पे एक छोटी सी लेक भी मौजूद है। और सेंटर में ये डिवाइडर जो रोड है ये बेसिकली डिवाइड करता है। अगर देखें स्ट्रीट पर लेट से जी ट्वेंटी फोर प्लॉट्स हैं या ट्वेंटी फाइव प्लॉट हैं, तो बीच में बारह प्लॉट इधर, तेरह प्लॉट इधर, तो इस तरह से डिवाइड करने के लिए रोड को बनाया गया है। तो हर लिहाज से इसकी थ्री सिक्सटी डिग्री से एक्सेस पॉसिबल है। अब अगर बात करें जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये गेट के साथ है, बिल्कुल गेट सेंटर होते हैं। तो सबसे पहले इस साइड पे आए तो हार्डली हंड्रेड मीटर के फासले पे या टू हंड्रेड मीटर के फासले पे ये ब्लॉक आता है। अब यहाँ से अगर इंटरचेंज का डिस्टेंस देखें रावलपिंडी रिंग रोड के, तो ये रावलपिंडी रिंग रोड का मेरा शरीफ पे इंटरचेंज है, chakri road का जो इंटरचेंज बनेगा इस पॉइंट पे इंटरचेंज का तकरीबन दो किलोमीटर का डिस्टेंस अप्रॉक्सीमेटली यहाँ से एवरेज इसका बनता है। तो ये ख्याल में इस लिहाज से भी काफ़ी प्राइम लोकेशन इसको मिल जाती है। अब आ जाए जी इसकी 360 डिग्री में कि नॉर्थ साइड पे, ईस्ट साइड पे, साउथ साइड पे कौन से ब्लॉक हैं। नॉर्थ साइड पे अगर देखें तो इसके Sector C है जिसमें बारह मरला के प्लॉट्स हैं। ईस्ट साइड पे से कमर्शियल है जहाँ पे सोसाइटी ने भी इसको रोड को वाइड करके कमर्शियल्स को लॉन्च करना है, लेकिन अभी वो लॉन्च नहीं किए गए। वेस्ट साइड पे बात करें तो दोबारा लीनियर पार्क है और Sector E है। और साउथ साइड पे बात करें तो यहाँ पे दोबारा ग्रीनरी है और उसके बाद और लेक है और बैक साइड पे दोबारा Sector G स्टार्ट हो जाता है। तो ये होगी इसकी लोकेशन कि चार साइड पे क्या बनते हैं। अब पहले नॉर्थ साइड पे देखें तो आपको जो सबसे पहली चीज़ मिलती है कि इसकी एलिवेशन। अब ये आपको एक जनरल परसेप्शन है कि एलिवेशन कैसी है। इस एलिवेशन से आपको ये ग्रीनरी का व्यू मिलेगा, साथ पीछे पहाड़ों का। अगर मैं आपको थोड़ा सा रोटेट कर दूं, ये आपको पहाड़ों का व्यू मिलेगा इधर से, और साथ ये वाली वाटर बॉडी का व्यू जो है, जो चौहान डैम की प्रीमिसेस हैं उसका व्यू भी यहाँ से प्रॉपर बनता है। अगर हम इसकी बात करें इस साइड से तो आपको पूरा खैरी मुरत रेंज का व्यू मिलता है इस साइड से। अगर बात करें जी थर्ड साइड से तो आपको ये व्यू मिलता है बैक साइड से। ये अडाला रोड का व्यू है, अडाला रोड के साथ जरार कैंप है उसका व्यू बनता है। ऑपोजिट साइड पे भी यहाँ पे स्मार्ट सिटी की अपनी जो लैंड है सारी, यहाँ पे जो अभी कैंप ऑफिस है और इसके ऑपोजिट साइड पे आपको ये जरार कैंप का व्यू बनता है। तो ये ओवरऑल लोकेशन की बात होगी कि Sector D की चारों साइड से लोकेशन कैसी बनती है। अब अगर बात करें कि एग्जिस्टेंस की कि अभी Sector D में डेवलपमेंट का स्टेटस क्या है और सारा कुछ, वैसे तो सारा ब्लॉक डेवलप्ड है, लेकिन मैं फिर भी आपको स्ट्रीट वाइज एक्सप्लेन करता हूँ कि इसमें डेवलपमेंट की सूरत हाल कहाँ पर स्टैंड करती है। सबसे पहले देखते हैं जी Overseas Prime में Sector D की नीचे स्ट्रीट वन ये वाली है, यहाँ पे चौदह प्लॉट हैं।
स्ट्रीट टू पे भी आपके तकरीबन फोर्टीन प्लॉट्स बनते हैं, स्ट्रीट थ्री पे आपके ट्वेंटी फाइव प्लॉट्स बनते हैं, स्ट्रीट फोर पे ट्वेंटी फाइव प्लॉट्स हैं, बारह इस तरफ तेरह इस तरफ, सेंटर में ये लेन आती है एक। स्ट्रीट सिक्स पे फिर आपके दोबारा स्ट्रीट फाइव पे पच्चीस प्लॉट, स्ट्रीट सिक्स पे पच्चीस प्लॉट, स्ट्रीट सेवन पे भी पच्चीस प्लॉट, स्ट्रीट एट पे पच्चीस प्लॉट और स्ट्रीट नाइन पे भी ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी सिक्स प्लॉट बनते हैं और बाकी प्लॉट मेन रोड पे और वो भी इतना ही नंबर बनता है प्लॉट्स का। तो अब अगर आपने एवरेज कैलकुलेट करना है तो ट्वेंटी फाइव इंटू सिक्स कर लें तो यहाँ ट्वेंटी फाइव इंटू कितनी स्ट्रीट्स हैं टोटल नाइन कर लें, ट्वेंटी फाइव इंटू नाइन कर लें तो आपको आइडिया हो जाएगा ब्लॉक का साइज़ कितना है। तकरीबन यहाँ पे दो सौ पच्चीस प्लॉट बनते हैं इन जनरल, जो यहाँ पे सात मरला के हैं, तो लिमिटेड सी कम्युनिटी है और बड़े अच्छे डिज़ाइन के साथ है। यानी कि आप देखें तो इस तरह से भी रोड की एक्सेस है, अगर आप इधर से आ रहे हैं तो यहाँ से भी एक्सेस ले सकते हैं किसी भी गली में, अगर आप मेन रोड से आ रहे हैं यहाँ से भी एक्सेस ले सकते हैं, अगर आप इस तरफ से आना चाहते हैं नीचे वाली साइड से जो मरकज़ बनता है यहाँ से आना चाहते हैं तो यहाँ से भी आपको एक्सेस मिलती है, किसी भी गली से आप ले लें एक्सेस, ईजी एक्सेस है यहाँ पे। और इस रोड पे आके यू टर्न्स भी मौजूद हैं और सामने यहाँ भी यू टर्न्स की स्पेस बनी हुई है और ये प्रॉपर फिजिकली इस वक्त एग्जिस्टेड यू टर्न्स हैं। अब ये होगी और लोकेशन की बात। अब बात करते हैं जी इंपॉर्टेंट पॉइंट कि इससे गोल्फ कोर्स के व्यू की। अब अगर हम बात करें गोल्फ कोर्स की जो एलिवेशन है वो एज़ कंपेरिजन टू बाकियों की निस्बत इस ब्लॉक से अच्छी एलिवेशन मिलती है। ये गोल्फ कोर्स है, या प्लॉट की लोकेशन देख लें और ये सामने गोल्फ कोर्स की लोकेशन है, तो दोनों साइड से गोल्फ कोर्स की फिजिकली भी अच्छी लोकेशन बनती है Sector E में। और गूगल पे भी आपको सारा जितना इसकी रोड नेटवर्क है, वाटर टैंक है, मतलब आपने फिजिकली फुटेज भी देख लिया है और गूगल पे भी देख लिया है कि दोनों साइड से कैसा है। तो ये आपको मतलब ऐसे प्लॉट्स मिलेंगे जिनका फिजिकल एग्जिस्टेंस ज़मीन पे ऑलरेडी मौजूद है। राइट साइड पे कैंप ऑफिस है, यहाँ पे फ्यूचर में जाकर कोई लग्जरी ब्लॉक बनेगा, स्पेसिफिकली शायद फार्म हाउसेज का बने, क्योंकि सारे जो हैं वो पहाड़ों के साथ हैं, ये माउंटेन्स के साथ हैं, तो यहाँ जब वो ब्लॉक बनेगा तो इसका बहुत पॉजिटिव एडवांटेज Sector D को मिलेगा। फिलहाल Sector D जो है वो सात मरला कटिंग्स हैं, ऊपर वाली साइड पे बारह मरला प्लॉट्स हैं, नीचे वाली साइड पे दस मरला प्लॉट्स हैं, लेफ्ट साइड पे सात मरला प्लॉट्स हैं। और ये एक ऐसे नेबरहुड में जो काफ़ी ज़्यादा अच्छी एलिवेशन या अच्छे एलिवेटेड नेबरहुड का साइड पार्ट बनता है। So this was it from today. अगर आपको capital smart city या लाहौर स्मार्ट सिटी में बुकिंग वाले कुछ मालूमात चाहिए हो, दिए गए नंबर पर राब्ता करें। इसके साथ साथ हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan Solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।